इजराइल फिलिस्तीन विवाद, हमलों से एक दिन में 26 लोग थे मरे। पिछले कुछ दिनों से इजराइल और फिलिस्तीन के बीच हिंसक हमलों में एक नया बदलाव देखा गया है। इजराइल ने 10 मई की रात गजा सहित कुछ क्षेत्रों पर हमले किए। पिछले चार दिनों में जबकि कुछ लोग इससे असहमत हैं तो कुछ अन्य इस पर समर्थन करते हैं। हालांकि इस जंग की वापसी के बारे में कोई नया विकल्प सामने नहीं आ रहा है।
न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक 7 अक्टूबर से शुरू हुए संघर्ष में अब तक कुल एक लोगों की मौत हो गई है। इजराइल में 900 लोग मारे गए हैं, जबकि 2300 लोग घायल हैं। गाजा पट्टी में 700 फिलिस्तीनियों के मारे जाने की खबर है। 3726 लोग घायल हुए हैं।
हमलों के बीच इजरायल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा कि हमास ने हम पर हमला करके सबसे बड़ी गलती की है। हम इसकी ऐसी कीमत वसूलेंगे, जिसे हमास और इजरायल के बाकी दुश्मनों की पीढ़ियां दशकों तक याद रखेंगी। इजरायली सेना और फिलिस्तीनी संगठन हमास के बीच चार दिनों से संघर्ष जारी है। हमलों के बीच मरने वालों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। इजरायली सेना का कहना है कि गाजा पट्टी के आसपास हमास 1500 लड़ाकों के शव मिले हैं। वहीं 7 अक्टूबर से शुरू हुए।